स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Ranka English पे। आज हम लोग सिंपल Present Tense से रिलेटेड एक सिंपल सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना सीखेंगे। उस सेंटेंस को समझेंगे कि कैसे हम लोग इस सेंटेंस को इंग्लिश में बना सकते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं। हमारा सेंटेंस है, वह हर दिन स्कूल यानी कि विद्यालय, ठीक है, जाता है। स्कूल को हम लोग विद्यालय भी बोलते हैं, विद्यालय, विद्यालय ही बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, विद्यालय, ठीक है। तो वह हर दिन विद्यालय जाता है। तो सिंपल Present Tense के पहचानने का नियम है कि लास्ट में ता है, ती है, हो, तो उसे पता चलता है कि ये चीज़ प्रेजेंट में होता है। तो ये इसका सब्जेक्ट है फर्स्ट, वह, वह यानी ही, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं ही, ठीक है। वह हर दिन जाता है ना, तो ही गोज, गो, गो मतलब जाना, तो ये यहाँ पे वर्ब है, तो वर्ब हम लोग क्या लिखेंगे, जी ओ, गो, ठीक है, ही गो। फिर ई एस यूज करेंगे। ई एस क्यों यूज करेंगे इस बात को समझो। जब सब्जेक्ट हमारा ही हो यानी थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर, तो उसके वर्ब के साथ, यानी कि ये वर्ब है गो, ठीक है, गो क्या है, यहाँ पे गो वर्ब के रूप में यूज किया गया है, तो गो को हम लोग वर्ब समझेंगे, वर्ब, ठीक है, तो वर्ब वन है ये, तो इसके वर्ब के साथ एस या ई एस यूज होगा, एस या ई एस, तो यहाँ ई एस यूज करेंगे गो के साथ। ये सब्जेक्ट है, he goes to, to school ना, school, S C H double O L, school. कब जाता है, तो हर दिन। हर दिन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, every, E V R Y, every day, every day, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो he goes to school every day, ये मैंने ऐसे लिखा, ठीक है, लेकिन मैं आप लोग लिखा हुआ सेंटेंस दिखाऊंगा, जैसे कि, ठीक है, जैसे ये है हमारा sentence, he goes to school every day, ऐसे हम लोग बोल सकते हैं, he goes to school every day, यानी वह हर दिन स्कूल जाता है। ये मैंने आपको समझाने के लिए ऐसा बताया, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, जय हिंद।